कि अज और ऑख किसमें इंजिने सुधिराजी दो पड़ता पड़ता है तो गुंगट देट सब्सक्राइब अ क्या है कि गुंगण करके रहना है, क्या एक समय वो था जिसके चेहरे पे कुछ निसान भी विसान लगे रहते थे वो गुंगण कर लिया यogo भार से लोग आते थे जैसे बुरका पर था है, कि बुर्का पहल लियाelim, एक एक कल्चर है या इन लोगोन ने अपने आप अपनाया है देगे पिपल जी जिन देशों में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है वहाँ सर पे कुछ ना कुछ रखने का जैसे मैंने टोपी लगाई हुई है आज गर्मी है किसी ने तान का बान का घास का बना के रखा लिया जो इधर के कंट्री है जापान के इंडूनी और जहां बहुत ज़्यादा रेद या गर्मी है वहाँ बहुत ज़्यादा बारिस भी नहीं है और वहाँ औरतें घर के अंदर भी कपड़ा सर पर ठके रखें मूँ को छुपा छुपा के रखें आदमी से ज़्यादा काम करने वाली है अगर हम यह कहें कि सो में 55% हिस्सा औरतों का होता है हर काम में और 45% आदमियों का होता है तो यह अतिश्यूक्ति नहीं है यहां आदमी का आदमी गुलाम बनाया गया आदमी का आदमी घुलाम बनाने के लिए इस्टम बनाया गया और शिश्टम बनता चला गया घम चकर को उल्टा घुमा के और ऐसा बताया है कि ये चोटा ये उससे चोटा ये उससे चोटा ये उससे चोटा और उन्हों ने उस आदमी को गुलामी का एसास नहों और उसे कुछ आनंद सा प्राप्त हो इसलिए उसको कहा गया है कि तो अपनी और तो गुलाम बना ले क्योंकि वो उरत को गुलाम बनाता है तो उसे खुद उसके अधिपति होने का उसके प्रमुक होने का उसके मालिक होने का एसस होता है तो उसको अपनी गुलामी का एसस नहीं होता ऐसा करने के लिए कुछ दिолотि रिवाज बनाए गए और यहां तक कि उसको अपना चेहरा ढखने का भी अधिकार आदमी से खतम करा दिया गया ताकि ओरत को गुलाम होने का अधिकार होता रहा है चुनकि ओरत मांसी रूप से बहुत ससक्त होती है मगर सरी के रूप से बहुत कमजोर होती है इसलिए वो मजबूरी के तहत में और इन चालों के तहत में उसे अपना सुंदर चेहरा जुसने कभी नहीं चुपाया भारत के अंदर वो चुपाना बड़ा इससे सबसे वड़ा नुकसान यह हुआ कि हमारे भारत की जो 55% शक्ती थी जो देश की 55% सक्ती थी जो देश के विकास में लगनी चाहिए थी वो रुख गई और ने घर में गुलाम भरा दी गई आदमी को एहसास करा दी वो अपनी गुल गया और ती गुलामी का आनद जिते ने लगा तो परदार पिर्था को बावा साब या जो पड़े लिखे लोग हैं या जिन लोगों ने क्या बूलते कहा उन्होंने परदार पिर्था को कभी नहीं माना और जो पड़े लिखे लोग है भारत के अंदर भी चाहिए वो किसी भी धम प्रताय के उनके घर में पड़ा है नहीं इसका मतलब यह है कि उनके लिए पड़े के नियम कुछ और है और जो बाकी मूलने वाशी लोग उनके लिए उल्ले तो समझ जाना चाहिए कि जुक्षाता हुआ है कि जो कॉन सारी कानून पर्दा और यह सब लागू है जानकारी का भाव है जानकारी इसलिए बुद्ध ने जानकारी फैलाई इसलिए बावसाम ने जानकारी फैलाई जैसे जैसे जानकारे जैसे आज भाई करम विर सिंग जी ने क्योंकि जानकारी इनके पास है यह अर्याने के नेता हैं 20 साल से इन्होंने धम को अर्याने में फैलाया है तो जैसे इनको जागरती आई इसे जिनको जागरती आती है वो फैला है और जित दिरे काम चला भी तो बहुत लोगों ने पर्दा हटा दिया है कुछ लोग जिनको जानगा है नहीं है वो परता रखते हैं लगी सर गयों दियात के अंदर देखा जाता है कि जो छोटी समाज के लोग होते हैं तो उनको ये गुंगट करना ही है अगर कोई उची काश्ट का अगर उनके दरवाजे से भी निकल ला है तो तुरंत महीला है वह उन्हें ओरत को संपत्ति की दर्जे में ले आए हैं तो वह अपने और तो बच्चों को किसी सेतान से स्रुशित रखने के लिए के साइड में हो जाओ घर के अंदर हो जाओ सामने भी जाना पड़े तो मूह ढखके जाओ ताकि वो देखे ना क्योंकि अगर वो देखेगा तो उसका जो मन है वो दूसित होगा और वो कोई कोई पाप करेगा ऐसा सोच के भी क्या होते हैं सेफ्टी स्रक्षा के लिए जो गरीब आदमी तपका आदमी जानते भूसते भी कहे वारा वो कपड़ा कराता है